नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से NHM द्वारा स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इसमें दोस्तों CHO की वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए RICRUITMENT आ चुका है। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें STAFF NURSE के लिए अलग से वैकेंसी इसमें यहाँ पे रहेंगी। इसके अतिरिक्त यहाँ पे फीमेल HEALTH WORKER जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे आ चुकी है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे LAB TECHNICIAN के लिए भी RICRUITMENT रहने वाला है। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं तो आप सभी को बताना चाहता हूँ नियर अबाउट 1000 वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई हैं और इसमें मेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, लिखा हुआ है Atal medical and research university Himachal Pradesh. तो अटल मेडिकल यूनिवर्सिटी इनके द्वारा CHO, staff nurse, female health worker और LAB TECHNICIAN की पोस्ट के लिए यह वैकेंसी रहेगी। वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आप लोगों को नोटिस के सेक्शन में दे दी गई है। देखिए 19 सितंबर 2022 को लिखा है, press note regarding online application for various post. तो वेरियस अलग-अलग पोस्ट यहाँ पे रहने वाली हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है। तो नोटिफिकेशन मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है और देख पा रहे हैं स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। कोई भी वैकेंसी की जानकारी अब आपसे छूटना नहीं चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के राइट बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते हैं। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आपको दिया जा रहा है, सबसे पहले इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे ओपन कर ली। Atal medical and research university Himachal Pradesh द्वारा ये प्रेस नोट यहाँ पे जारी हो चुका है। इसमें क्या लिखा है, बहुत ही ध्यान से आप सभी लोग उसको सुने। लिखा है ऑनलाइन RICRUITMENT एप्लीकेशन ORA। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है, ऑनलाइन RICRUITMENT यह रहेगा। लिखा है to fill up 723 community health officers CHO। तो CHO के 723 पद इसमें आप पे शामिल कर लिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों देखिए लिखा है 159 पोस्ट ऑफ STAFF NURSES। तो 159 जो पोस्ट है ये STAFF NURSE के लिए यहाँ पर आएंगी। इसके साथ लिखा है 65 post of female health worker। तो फीमेल HEALTH WORKER के इसमें 65 पद इसमें आप पे शामिल कर लिए गए हैं। और लिखा है and 36 post of LAB TECHNICIAN। तो करीब करीब 36 पद इसमें आप पे LAB TECHNICIAN के भी इसमें रहेंगे। और दोस्तों ये जो वैकेंसी है देखिए लिखा है national health mission Himachal Pradesh. तो NHM Himachal Pradesh के तहत NHM कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है।
और दोस्तों जब आप सभी लोग ये सभी वैकेंसीज़ को आप लोग यहाँ पे ऐड करेंगे तो कुल मिला के जो है नौ सौ तिरासी पदों पे ये RICRUITMENT यहाँ पे आ चुका है। 983 पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई है। इसके बारे में आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए इंस्ट्रक्शंस निर्देश आपको दे दिए गए। तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके माध्यम से आप लोग 20 सितंबर से फॉर्म भरना शुरू कर सकते हैं और 2 अक्टूबर 2022 रात के 12 बजे तक का समय आप लोगों को दिया जा रहा है। तो करीब करीब आप लोगों को 12 दिनों का समय मिलेगा। आप सभी लोग जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर देना है। इसके लिए दोस्तों रिटन टेस्ट आप लोगों का कंडक्ट कराया जाएगा। जब आपका सिलेक्शन होगा उसी के आधार पर आपका यहाँ पे सिलेक्शन के बाद आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। 9 अक्टूबर 2022 को जो है इस पोस्ट के लिए आप लोगों को शामिल होना है एग्जाम में। फॉर ऑल द पोस्ट, सभी पोस्ट के लिए, चाहे सी एच ओ की हो, चाहे स्टाफ नर्स की हो, चाहे फीमेल HEALTH WORKER की हो, चाहे LAB TECHNICIAN की हो। और मॉर्निंग और इवनिंग सेशंस में मीन्स जो अलग-अलग शिफ्ट है इनमें आपका एग्ज़ाम आयोजित करा लिया जाएगा। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको प्रोवाइड करा दी गई है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको दे दी गई हैं। और दोस्तों अच्छी खुशखबरी की बात है कि सी एच ओ के इसमें 723 पद यहाँ पे शामिल किए गए, स्टाफ नर्स के लिए 159 पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की गई और HEALTH WORKER के 65 पद हैं और 36 पद इसमें यहाँ पे ऐसे हैं जिसमें LAB TECHNICIAN candidate apply कर पाएंगे। तो दोस्तों अभी प्रेस नोट यहाँ पे जारी हुआ है और डिटेल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। आप सब लोग ऑफिशियल वेबसाइट समय-समय पर चेक करते रहें। तो ये अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताएं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की जानकारी मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। हर वैकेंसी का अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.